उदाहरण चार, इन प्रश्नों के मान ज्ञात कीजिए। चार बटा सात की घात ऋण तीन, हमें चार बटा सात का घात ऋण तीन का मान ज्ञात करना है। सबसे पहले हम ऋण तीन के घात को अंश और हर में बांटेंगे, तो यह होगा चार का घात ऋण तीन बटा सात का घात ऋण तीन। हमने यहाँ पे भाग का नियम का प्रयोग किया है, चूंकि a बटा b का घात m बराबर a का घात m बटा b का घात m होता है, बराबर हम इसे लिख सकते हैं चार का घात ऋण तीन गुणित एक बटा सात का घात ऋण तीन बराबर चार के का घात ऋण तीन का घात को धनात्मक में बदलने के लिए हम इसे लिखेंगे एक बटा चार का घात तीन गुणित, उसी तरह से ऋण तीन को धनात्मक में बदलने के लिए हम इसे लिखेंगे सात का घात तीन। यहाँ पे हमने घातांक के दो नियम का प्रयोग किया है। पहला, ए का घात ऋण m बराबर एक बटा ए का घात m होता है, और दूसरा, कहीं एक बटा ए का घात ऋण m है तो ये ए का घात m होता है, बराबर इसे हम लिखेंगे सात का घात तीन बटा चार का घात तीन बराबर सात के घात सात का घात तीन को हम लिख सकते हैं सात गुणित सात गुणित सात बटा चार का घात तीन को हम चार गुणित चार गुणित चार लिखेंगे, बराबर सात गुणित सात उनचास गुणित सात बटा चार गुणित चार सोलह गुणित चार बराबर उनचास गुणित सात का गुणा तीन सौ तिरालीस होता है, बटे सोलह गुणित चार का मान चौंसठ होगा। यह उदाहरण का हल है।
दूसरा, चार की घात चार गुणित सोलह की घात ऋण दो गुणित चार की घात शून्य। हमें चार का घात चार गुणित सोलह का घात ऋण दो गुणित चार का घात शून्य का मान ज्ञात करना है। सबसे पहले बराबर चार का घात चार गुणित सोलह का घात ऋण दो, ऋणात्मक घात को धनात्मक में बदलने के लिए हम इसे लिखेंगे एक बटा सोलह का घात दो गुणित चार का घात शून्य। हमने यहाँ पे घातांक का नियम लगाया है, चूंकि ए का घात ऋण एम बराबर एक बटा ए का घात एम बराबर हम इसे लिखेंगे चार का घात चार गुणित चार का घात शून्य बटा सोलह का घात दो बराबर चार का घात चार गुणित चार का घात शून्य बटे सोलह को हम यहाँ सोलह को हम चार का घात दो लिख सकते हैं और यहाँ सोलह का घात दो है तो चार का घात दो का घात दो होगा बराबर चार का घात चार गुणित चार का घात शून्य बटे चार का घात दो गुणित दो चार। यहाँ पे हमने घातांक में घातों की घात का नियम लगाया है। ए का घात एम का घात एन बराबर ए का घात एम गुणित एन। आगे अगले पृष्ठ में देखते हैं। आगे चार का घात चार गुणित चार का घात शून्य बटा चार का घात चार हमें प्राप्त हुआ था बराबर। यहाँ पे देखिए आधार एक है तो आधार को हम एक बार लिखेंगे और घात को जोड़ेंगे, चार धन शून्य। यहाँ पे हमने घातांक में गुणा का नियम लगाया है, ए का घात M गुणित ए का घात एन बराबर ए का घात एम धन एन बटा चार का घात चार बराबर चार का घात चार धन शून्य बराबर चार बटा चार का घात चार बराबर यहाँ पे हमारे पास बटे में आधार एक है, तब हम आधार को एक बार लिखेंगे और अंश और हर की घात को घटा देंगे, चार ऋण चार। यहाँ पे हमने घातांक का नियम लगाया है, ए का घात एम बटा ए का घात एन बराबर ए का घात एम ऋण एन बराबर चार का घात चार ऋण चार बराबर शून्य बराबर चार का घात शून्य का मान एक होता है। चूंकि घातांक में ए का घात शून्य का मान एक होता है। यह उदाहरण का हल होगा।